नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं betadine ऑइंटमेंट के बारे में, betadine solution के बारे में। देखो, betadine एक ऐसे प्रकार के दवा है जो ऑइंटमेंट में आता है, लोशन पे आता है, आ, ये दो अलग अलग सिचुएशन पे आता है। इवन ऑइंट जो लोशन है उसमें भी एक गार्गलिंग लोशन आता है और एक टॉपिकल एप्लीकेशन लोशन आता है। तो हर प्रकार का betadine के बारे में बात करेंगे आज। betadine क्यों दिया जाता है, क्यों इस्तेमाल किया जाता है, कब इस्तेमाल किया जाता है, betadine इस्तेमाल कैसे किया जाता है, बताएंगे आपको कि betadine इस्तेमाल की कोई साइड इफेक्ट्स है या नहीं, और ये भी बताएंगे कि अगर betadine अवेलेबल ना हो तो उसके बदले में कौन सी और दवा आप ले सकते हो जो सेम काम करता हो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले चीज़ है betadine. betadine जो है इसके सॉल्ट कंपोजिशन क्या है और किस प्रकार की दवा है। betadine एक प्रकार का टॉपिकल एंटीसेप्टिक सोल्यूशन है, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन जिसको एज ए प्रिवेंटरी मेजर ज़्यादा यूज़ किया जाता है। देखो, टॉपिकल मतलब जो स्किन के ऊपर अप्लाई करने वाले चीज़ है, तो टॉपिकल एंटीसेप्टिक और टॉपिकल एंटीबायोटिक दोनों में थोड़ा बहुत डिफरेंस और अंतर है, कैसे हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं उसके हिसाब से। टॉपिकल एंटीसेप्टिक तब कहा जाता है जब किसी को हम इस्तेमाल करें किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन को रोकने के लिए, प्रिवेंशन के लिए स्किन के ऊपर, उसी को टॉपिकल एंटीसेप्टिक कहेंगे, जो कि betadine ऑइंटमेंट, betadine लोशन। और टॉपिकल एंटीबायोटिक क्रीम्स जो आता है वो पर्टिकुलरली एंटीबायोटिक मतलब बैक्टीरिया के खिलाफ लड़ेगा और स्किन के ऊपर होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के खिलाफ वो लड़ेगा। इस हिसाब से डिफरेंशिएट है। तो ये एंटीबायोटिक मतलब एंटीसेप्टिक है, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज में है। और इसमें जो सॉल्ट है उसको कहा जाता है प्रोविडोन आयोडीन। प्रोविडोन आयोडीन, तो प्रोविडोन आयोडीन तो एंटीबायोटिक नहीं है कोई, ये केमिकल कंपोनेंट है जो बैक्टीरिया को मारने में मदद करता है, इसीलिए टॉपिकल एंटीसेप्टिक कहा जाता है, ना तो टॉपिकल एंटीबायोटिक। अब बात करते हैं कि ये betadine ऑइंटमेंट या फिर सोल्यूशन, लोशन जो भी आप कह लो, इसका यूज़ क्या है, क्यों इसको इस्तेमाल किया जाता है। देखो, इसका यूज़ जो है ना वो प्रिवेंटिव मेजर ज़्यादा होता है। मतलब कहीं पे भी सर्जरी से पहले जिस जगह पे सर्जरी होता है, अगर कहीं पे आपकी बॉडी में सर्जरी हो रहा हो, उस जगह को वॉश करने के लिए ये betadine solution use किया जाता है। दो ढकना, दो ढक्कन betadine जो सोल्यूशन है वो एक उबला हुआ पानी जो है उसके अंदर डाल के वो किया जाता है। सर्जरी से पहले कोई पानी यूज़ नहीं किया जाता, डायरेक्ट betadine को ही वहाँ पे वॉश किया जाता है, फिर वहाँ पे सर्जरी किया जाता है, क्योंकि उस जगह को डिसइंफेक्ट करने के लिए betadine लोशन यूज़ किया जाता है। अब betadine लोशन तीन प्रकार, मतलब दो प्रकार के लोशन मैं आपको बता देता हूँ। जो जो लिक्विड है दो प्रकार का, एक गार्गलिंग है और एक स्किन पे लगाने वाले हैं।
और betadine ऑइंटमेंट भी आता है, जो क्रीम जो ऐसे स्किन पे अप्लाई करने के लिए मौजूद होता है। तो जो गार्गलिंग लोशन है उसको आपके स्किन के ऊपर लगाने से कुछ नहीं होगा, उसको गार्गल करने के लिए यूज़ किया जाता है जब कहीं पे भी आपको गले में कोई इन्फेक्शन हो, घाव हो, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तब उसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और जो betadine की स्किन लोशन है वो स्किन के ऊपर डिसइंफेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और काफ़ी अलग केसेस में जब कहीं पे भी, मतलब मान लो कि फिशर फिस्टुला की जो प्रॉब्लम्स, एनोरेक्टल बीमारी में प्रॉब्लम होता है, वहाँ पे भी पानी में, उबला हुआ पानी में betadine देके उसको डिसइंफेक्ट किया जाता है। तो आपके सामने पानी है, उबला हुआ पानी ही है, मगर उसमें भी डिसइंफेक्ट करने के लिए आपको एक दो ड्रॉप देना पड़ता है। लोग कहते हैं कि डेटॉल दे दें, हम कहते हैं नहीं, डेटॉल कभी इस्तेमाल नहीं करना है, यहाँ पे इस्तेमाल करना है तो आपको betadine ही करना है। कोई भी हॉस्पिटल इंडस्ट्री नहीं चलेगा अगर betadine solution ना मिले तो। betadine अगर बंद हो जाता है तो कल से सर्जरी बंद हो जाएगा भाई, इस हिसाब से, क्योंकि betadine मतलब प्रोविडोन आयोडीन अगर नहीं आता है तो प्रोविडोन आयोडीन का रोल बहुत ज़्यादा है डिसइनफेक्टर के तौर पे। आप सिर्फ ना तो सिर्फ जिस जगह पे सर्जरी हो रही है उस जगह को क्लीन करते हैं, बल्कि उसको आप अगर आपके सामने कुछ ना हो तो आप जो सर्जिकल यूटेंसिल है उसको भी उस चीज़ से वाइप कर सकते हो, उससे भी क्लीन होता है। छोटे मोटे अगर आपके कोई घाव हो, कट लगा हो, scrapes हो, या फिर कुछ जलन ज, जला हुआ कुछ हिस्सा हो छोटे मोटे, वहाँ पे भी betadine आप ऑइंटमेंट इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो betadine का यूज़ जो है ना बहुत ज़्यादा यूज़ है, और ये एकदम मतलब ये एक ऐसा दवा है, मतलब इसका टेक्स्ट बुक रेफरेंस है, इसका कोई परिचय एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं होता है। अब बात करते हैं betadine ऑइंटमेंट या लोशन, इसके साइड इफेक्ट के बारे में। देखो साइड इफेक्ट्स के मामले में यहाँ पे नहीं होता, क्योंकि ये साइड इफेक्ट्स तो मैं betadine लाइफ में बहुत, मतलब बहुत ही कम लोग होंगे जो betadine इस्तेमाल नहीं किया हो लाइफ में। तो betadine में स्किन साइड इफेक्ट्स कुछ नहीं होता है। यहाँ पे स्किन इरिटेशन हो सकता है, कुछ लोगों में एलर्जी हो सकता है, वो तो किसी भी जो दवा है उससे एलर्जी हो सकता है किसी भी बंदे को, तो वो एक चीज़, एक पॉसिबिलिटीज़ बनता है। और एक चीज़ बोल सकते हो कि betadine अगर एक्सपायरी के नज़दीक हो या फिर एक्सपायर हो चुका हो तो वहाँ पे एक्सपायर्ड betadine इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पे जो आयोडीन कंटेंट है वो अलग हो जाता है। उससे क्या होता है, वो जिस जगह पे आप अप्लाई करेंगे उस जगह पे कलर ले लेगा, तो उस जगह का जो कलर होगा ना वो ब्राउन डार्क एक कलर जैसा हो जाता है। और जो लोग betadine gargling के लिए ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिनको क्रॉनिक फैरिंजाइटिस रहता है, उनको गार्गलिंग के लिए betadine दिया जाता है कि एक गिलास पानी में, गर्म पानी में betadine दे के उसको गार्गलिंग करे, गार्गलिंग लोशन दे के। तो वहाँ पे भी होता है ना, रेगुलर यूज़ करने से जो है दांत जो है काला पड़ जाना या फिर काले काले से ऐसे स्पॉट आ जाना, ये सारे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। मगर लॉन्ग टर्म इस्तेमाल करने से ये होता है, शॉर्ट टर्म इस्तेमाल में ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट्स नज़र नहीं आता है।
तो ये हो गया betadine लोशन। देखो betadine लोशन की इस्तेमाल, यूज़ किस हिसाब से होता है, मतलब आ, किस हिसाब से आपको इसको इस्तेमाल करना चाहिए। अगर ये घाव पे अप्लाई कर रहे हो तो ऑब्वियसली जब वॉश करना है, ड्रेसिंग, मतलब घाव हो घाव में आपको बैंडेज लगाया हुआ है तो बैंडेज को खोलना पड़ता है, फिर उस जगह को क्लीन करना पड़ता है, वॉश करना पड़ता है। जब आप क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे तो वहाँ पे betadine दे के धीरे धीरे वॉश करना है, तो वॉशिंग के तौर पे betadine यूज़ करना है। फिर उसके बाद एंटीबायोटिक क्रीम अप्लाई करना है। betadine से सिर्फ नहीं होगा, betadine का एज अ वॉश यूज़ करना होता है, ठीक है। वैसे ही गार्गलिंग के तौर पे जब किसी को मान लो कि क्रॉनिक फेरेंजाइटिस है या फिर आ, कुछ गले में कुछ घाव हो चुका है कुछ कारण या मुंह के अंदर, तो वहाँ पे भी betadine को गार्गलिंग के तौर पे जो betadine gargling लोशन दिया जाता है उसको इस्तेमाल करना होता है। तो ये चीज़। और सर्जरी के टाइम पे सर्जिकल स्क्रब में आता है betadine, तो वहाँ पे भी वो उस जगह को पूरा वाइप करते हैं betadine से, फिर सर्जरी किया जाता है। तो तो उसको कंफर्म करने के लिए कि सर्जरी का जो एरिया है, स्किन के ऊपर का जो एरिया है वो डिसइनफेक्ट रहे, तो एज ए डिसइनफेक्टेंट के तौर पे इसको इस्तेमाल किया है। तो आशा करते हैं कि आपको पता होगा betadine क्या है। अब बात करते हैं कि इंडियन ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स क्या है betadine रिलेटेड। betadine की इंडियन ऑल्टरनेटिव्स, प्रोविडोन आयोडीन के ऑल्टरनेटिव्स तो अलग अलग है, मतलब प्रोविडोन आयोडीन का अलग दो तीन ब्रांड नेम्स है, मगर betadine सबसे ज़्यादा चलता है, बिकता है। और उसके अलावा कुछ बात है तो आपके सामने स्क्रीन पे रखते हैं। ये है क्लोरोहेक्सिडीन सोल्यूशन। क्लोरोहेक्सिडीन भी यूज़ किया जा सकता है एज एन एंटीसेप्टिक, मगर यहाँ पे ये सैवलॉन, जिसको हम सैवलॉन बोलते हैं, क्लोरोहेक्सिडीन, मगर कम इस्तेमाल होता है, betadine ज़्यादा इस्तेमाल होता है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड सोल्यूशन को भी यूज़ किया जाता है घाव को क्लीन करने के लिए, ड्रेसिंग को क्लीन करने के लिए, बहुत जगह काफ़ी दफ़ा इसको इस्तेमाल किया जाता है। जो ब्लीच होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, उसको इस्तेमाल करते हैं। या फिर आइसोप्रोपाइल अल्कोहल को भी स्किन डिसइंफेक्शन के तौर पे यूज़ करते हैं। हालांकि आइसोप्रोपाइल अल्कोहल को हम इस्तेमाल करते हैं लेबोरेटरी फैसिलिटीज़ में, मान लो कि माइक्रोबायोलॉजी लैब है जहाँ पे हम बैक्टीरियल कल्चर वगैरह कर रहे हैं, वहाँ पे हैंड को वॉश करने के लिए यूज़ करते हैं। और हम सबको पता है कि ये जो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है इसको हम हैंड वॉश के तौर पे इस्तेमाल कोविड के टाइम पे रेगुलरली हम करते थे, विदाउट वाटर, वाटरलेस जो हैंड सैनिटाइजेशन वो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल से आता है। तो वो चीज़ तो अलग बात है, स्किन में भी इन्फेक्शन को रोकने के लिए आइसोप्रोपाइल अल्कोहल रब किया जा सकता है, मगर जिस हिसाब से betadine को इस्तेमाल किया जाता है उतना इस्तेमाल किसी भी चीज़ का नहीं होता है। ना तो सैवलॉन का होता है जो क्लोरोहेक्सिडीन है, ना तो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल का, मिक्स करके होता है। अलग अलग सिचुएशन में, हॉस्पिटल में अलग अलग सिचुएशन है, उस हिसाब से इस्तेमाल किया जाता है। क्लोरोहेक्सिडीन को भी, हाइड्रोक्सीजन पेरोक्साइड को भी और आइसोप्रोपाइल अल्कोहल का भी। मगर betadine का यूज़ सबसे पहले आता है, सबसे ज़्यादा आता है, क्योंकि ये बहुत सालों से हैं, बहुत ट्रस्टेड है। वो जो ब्राउन कलर, उसका कोई तोड़ नहीं है। वो कलर ही अलग है, वो चीज़ ही अलग है और उस betadine का जो एक भरोसा है लोगों के ऊपर वो अलग है। तो इसीलिए one of the best antiseptic medicines out there जिसको इस्तेमाल करते हैं। आशा करते हैं video आपके लिए हेल्पफुल रहा। video अच्छा लगा तो video को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे video आपको मिलता रहे। Thank you, bye.